नमस्कार दोस्तो स्वागत हैं आप सभी का हमारे चानल A2Z Speed News में दोस्तो IPL 2021 का 42 स्वाम मुकाबला मुंबई इंडियन्स और पंजाब किंग्स के बीच कल खेला गया इस मैच में मुंबई इंडियन्स ने पंजाब किंग्स को 6 विकेट के अंतर से हरा दिया इस मैच की समापती के बाद पॉइंट स्टेबल, औरेंज क्याप और परपल क्याप की सूची में जबरदस्त उलट फेर देखने को मिला है चलिए देखते हैं एक एक करके पॉइंट स्टेबल पॉइंट स्टेबल की बात करें तो 10 में से 8 मैच जीत कर 16 पॉइंट के साथ चन्नाई सूपर किंग्स की टीम पहले नंबर पर मोजुद है वही दिली कैपिटल्स की टीम दूसरे नंबर पर है जिनोंने 11 मैच में से 8 में जीत और 3 में हार और उनके 16 पॉइंट से नंबर 3 पर रॉयल चलेंजर्स बेंगलूर की टीम ने 10 में से 6 मैच जीते है और उनके 12 आंख है उसके बाद नंबर 4 पर कोलकता नाइट रैडर्रिस की टीम पहुंच चुकी है जिनोंने 11 में से 5 मैच जीते है और उनके 10 आंख है उसके बाद मुंबाई इंडियन्स, पंजाब किंग्स, रोजस्तान रोयल्स और संद्राइजर्स हैदरावाद की टीम मोजूद है औरेंज कैप की सुची औरेंज कैप की बात करें तो नंबर 1 पर शिकर धवन है जिनोंने 11 मैच में 454 रन बना चुके है नंबर 2 पर संजुश शामसन मोजूद है जिनोंने 10 मैच में 433 रन बनाये है नंबर 3 पर केल राहूल मोजूद है जिनोंने 10 मैच में 422 रन बनाये है उसके बाद फाफ डुपलेसिस और रुतुराज गाय क्वार्ड मोजूद है परपल कैप की सुची नमबर एक पर हर्शल पतेल बने हुए है जिनोंने 10 मैच में 23 विकेट अपने नाम किये है उसके बाद नमबर दो पर आवेश खाने जिनोंने 11 मैच में 18 विकेट लिये है नमबर तीन पर जस्परीद बुम्बरा ने भी 11 मैच खेले है और 16 विकेट है उनके नमबर चार पर मौमत शमी मोजुद है जिनोंने 11 में से 14 विकेट लिये है नमबर पांच पर क्रिस मोरिस है उन्होंने 9 मैच में 14 विकेट लिये है दोस्तो इस वीडियो में बस इतना ही डेली अपडेट के लिए देखते रहिए एटुजर स्पीड नियोस धन्यवाद